हेलो दोस्तों, मैं वेजन्ती, हमारे इस चैनल में मैं आपका स्वागत करती हूँ। इसी तरह ब्यूटी टिप्स, हेल्थ टिप्स की नई-नई जानकारियां आपको देते रहेंगे, लेकिन इसके लिए आपको हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। आईए, आज हम जानेंगे जलने के दाग दूर कैसे करें, दुरघटना कहीं भी कभी भी हो सकती हैं। अगर किचन में काम करते वक्त या अन्य किसी कारे में हमारे हाथ पैर या अन्य जगह की स्किन जल जाए, तो लंबी समय होने के बाद भी गहरा काला दाग हटाने में हम असपल हो जाते हैं। अक्सर मैलाओं में ये समस्या जादा होती हैं, क्योंकि वकिचन में इतना काम करती हैं, कि कई बार उन्हें इन परिशानियों का सामना करना पड़ जाता है। जलने के दाग या निशान को मिटाने के लिए आप लगतार प्रत्न करते रहते हैं। और अगर तवचा गोरी हो तो ये दाग और भी अधिक दिखाई देते हैं। फिर किसी भी पार्टी या शादी या फैमिली फंशन में जाने के समय इस जले हुए दाग पर आपका ध्या पाने का भरपूर प्यास करते हैं। पर कब तक ये दाग आपको परिशान तो करता ही है। आप सोचते हैं समय के साथ ये खुद ही ठीक हो जाएगा। लेकिन ऐसा होता नहीं है। जली के दाग कई सालों के गुजरने के बाद भी रह जाते हैं। फिर आप मार्किट से कितन इन दागों को दूर कर सकते हैं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं पैक के बारे में। जैसे एक पैक बनाएं। जिसमें गुलाब जल, मुलतानी, मिठी और नीवु का रस मिलाएं। या पैक ज्यादा गाढ़ा नहीं हो। इस पैक को जले के निशान पर 6-7 मिनट लगा कर रखें, फिर ठेंडे पानी से धोलें, दाग दूर हो जाएगा। इसके अलावा, दिन में कई बार जले के निशान पर नारियल का तेल लगाते रहें। इससे निशान चले जाते हैं। हपते भर में ये कारगर परिणाम देगा। इसके अलावा, जब भी आपके इसकिन जल बल्कि जलन भी कम करता है और जलने का निशान भी मिटाता है। आप जली हुई इसकिन पर या दाग पर एलोवेरा जल निवमित लगाए। आपको फायदा होगा। एवं बादाम का तेल बादाम का तेल जली हुई दागों को दूर करता है। बादाम तेल से रोज जली हु और दाग वाली जगह पर लगाएं नीवित रूप से करने से जलनी के दाग खत्म होंगे आप आलू को कद्दू कस करके उसका रस निकाल ले अब इसे दाग पर लगाएं आलू का रस बहुत जल्दी कालापन को खीच लेता है और इसकीन को पहले जैसा कर देता है इसके अलावा आप टमाटर के रस में एक नेवू का रस निचोड़ दे अब इसे जले हुए दाग पर लगाएं या दाग खत्म करेगा और इसकीन भी साफ करेगा इसके अलावा जो, हल्दी और दही को समान मात्रा में मिला ले और उसका पेस्ट बना ले अब इसे जलने के निशान पर लगाएं या जल्द राहत देगा या जलने के खाव को भी जल्दी भर देगा इसके अलावा जले हुई इसकीन के दाग पर शेहत लगाकर 15-20 मिनट तक छोड़ दे अब ठंडे पानी से धोले, आपको आराम मिलेगा एवं केले के चिलके को दाग वाली जगा पर रब करे इससे दाग जल ठीक होगा इसके अलावा हल्दी और गुलाब जल मिलाकर दाग पर लेप करे इससे दाग दूर होगा तो दोस्तों आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर लिखे और अब मैं वैजन्ती आप सभी से विदा लेती हूँ तो दोस्तों हमारी ब्यूटी टिप्स और हेल्थ टिप्स की नई-नई जानकारियों के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हे गाइस, I hope कि हमारे ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक, कमेंट जरूर करें और हमारे इस वीडियो को अधिक सदिक शेयर करें तो दोस्तों आप स्वस्त रहें, सुरक्षित रहें Be Careful, Be Safe Thank You